आपके घर में कोई रह रहा हो और आप उसे ढूणने पा रहे हो तो आप क्या करोगे इसी एक interesting concept के साथ आज की movie आती है Hello friends, आज मैं आपको 2004 की The Uninvited Guest ये एक mystery thriller movie explain करने वाला हूँ ये movie इतने सही है कि आप अगर इस movie को देखने बैठे तो आप एक जगा से उटने पाओगे इस movie के end में बहुती बड़ा twist है तो चलिए directly शुरू करते है movie start होती है और हमें एक बड़ा सा घर दिखता है इस घर में Felix अकेला ही रहता है अभी अभी इसका तलाख हुआ है और ये एक architect है इस पूरे घर को उसने ही अभी अभी design किया होता है एक नए घर के plan पर वो काम कर रहा होता है तब ही उससे लगता है कि घर में कोई है ये देखकर वो बहुत ही डर जाता है और जब एक देखने की ले जाता है तो उसकी वाइफ ही होती है उसके ex-wife के पास अभी भी घर की गीज है इसलिए और अंदर आ कई थी इसकी wife की बहुत सारी चीज़े अभी भी घर पर है तो यह लेने के लिए आती रहती है Felix को अभी भी लगता है कि उसकी wife उसके पास वापस आ जाए पर यह होने नहीं माला होता Felix उसके wife से उसके apartment के बारे में पुछता है यह सिर्फ 300 square foot की apartment होती है इसका अगर बहुत बढ़ा होता है कि wife कही थी कि मेरा घर चोटा है पर फिर भी वहाँ couple रह सकते है इसके जो boxes होते है यह दो महिनों से यह होते है Felix उसे बोल रहा होता है कि एक बार में अब सम्प तुम यह लेकर जाओ अब हमें दीखता है कि Felix अपने लिए खाना बनाता है अच्छी सी wine बूर करता है अच्छा से dinner करता है जब वो रात में खिडगी से देख रहा होता है तो उसे पता चलता है कि एक आदमी उसे देख रहा है उसके घर के बाहर ही एक phone boot होता है इस phone boot के पास वो आदमी खड़ा होता है रात में जब Felix सोय होता है तो हमें दीखता है कि उसके खिडगी से कोई उसे घर में देख रहा है इसके बाद next दिन आता है Felix अपना routine स्टार करता है और अपने लिए breakfast बनाता है तब ही neighbor का कुट्टा भाज आता है उसका जो breakfast होता है वो यह खराब कर देता है इस कुट्टे को बहार निकालता है तो उसकी owner आ जाती है यह कुट्टे की owner फिलिस को बहुत डाटती है वो कहीती है कि ऐसा कैसे तुम कर सकते हो कहीती है मैरे dog को तुम हाथ नहीं लगा सकते यह उस पर बहुत ही जट गही होती है फिलिस भी कहता है कि यह मेरा घर है मैं कुछ भी कर सकता हूँ तुमारा dog यहाँ कैसे आ सकता है उसके dog को वो control करने के लिए बोलता है यह neighbor फिर वहाँ जा दे जाते है उसे बहुत सारी गाले अदे कर जाती है फिलिस के वाइफ की एक अच्छा सा portrait उसने बनाय हुआ होता है उसकी वाइफ यह मांग रहे थी पर उसे यह उससे देना नहीं है इसकी वाइफ को यह बहुत ही पसंद है और फिलिस को भी इससे देखना अच्छा लगता है इस portrait को उसने अपने बेट के नीचे छुपा कर रखा होता है नेकसे में हमें दिखता है कि दोपेर में फिलिस की वाइफ आती है वो बड़ी से ट्रेक ही लेकर आती है सब moving वाले लोग आते हैं और सब जो boxes उसके हैं यह सब लेकर जाते है फिलिस की वाइफ अंदर भी नहीं आती है रात में फिलिस को बुरा लग रहा होता है कि उसकी वाइफ उसे चोड़कर चली गई है तब ही डोर पर एक नौक आती है उसे लगता है कि उसकी वाइफ है आई होगी पर वहाँ उसका एक neighbor आयो होता है पिछली रात उसने जो इस आदमी को बाहर देखा था यह वही आदमी है इस आदमी का नाम Bruno होता है और यह इसका इनेवर होता है फिर Bruno Felix से कहता है क्या तुमारे घर से में call कर सकता हूँ फिलिस बोलता है कि बाहर तो एक payphone है वहाँ से तुम क्यों नहीं कर सकते ब्रुनो कहता है कि बाहर का payphone खराब है ब्रुनो जब अंदर आता है तो घर की बहुत तारीफ करता है फिलिस को भी अच्छा लगता है ब्रुनो को एक call लगा नहोता है पर वो private करना होता है इसलोब फिलिस को बाहर से जाने के लिए बोलता है Phyllis कीचन में चला जाता है और पहुत देर हो जाती है फिर भी Bruno का कुछ भी अता-पता उसे समझ में आता जब और फिर से hall में आता है तो फोन की तरब देखता है तो वह बुर भुनो नहीं होता वो पूरे घर में उसे ढूनता है तो उसे कही भी नहीं मिलता उसे लगता है कि वो चला गया है फिलिस को यह बहुत ही suspicious लगा होता है वो बाहर आता है और पेफोन चेक करता है यह अभी भी काम कर रहा होता है फिलिस का जो रात में वो काम करता है वो स्टार्ट हो जाता है वो अपने लिए डिनर कुक करता है और सो जाता है रात में जब वो बेड में होता है तो उसे अपने घर में से कुछ आवाज आती है ये एक वेड़ उठाता है अगर कोई होगा तो इससे उसे मार सकता है उसे लगता है कि आवाजी जो है ये बेस्मेंट से आ रही है basement जाकर check करता है तो वहाँ कोई भी नहीं होता अचानक से इसके basement का door lock हो जाता है यह जल्दी से उपर जाता है और बहुत सारा टाय करने के बाद यह door खोलता है यह फिर डर गया आता है उसे अभी भी घर में से आवाज जा रही होती है ये फिर जल्दी से अपनी कार में बेटता है और वहाँ से निकल जाता है सुबा हो जाती है पर फिर भी वो बाहर ही रहता है एक रेस्टोरंट में आता है और वही पर वो सब ब्रेक्फास्ट वगरे करता है अभी भी उसे घर नहीं जाना होता तो उसके wife के पास वह आ जाता है जब वो उसके wife का घर देखता है तो यह बहुत ही छोटा होता है इसकी wife को यह पसंद नहीं आता पर सा positive चीज़े इसके बारे मों कहे रहा होता है फिलिक्स के wife के apartment पर यह दोनों मिल कर हसते है फिलिक्स इसके पास बेटा हुआता है तो उसे कहता है कि क्या अभी भी कुछ भी नहीं हो सकता इसकी wife उसे बोलती है कि अब कुछ भी नहीं हो सकता फिलिक्स frustrated हो जाता है वो कहता है कि क्या कोई और तुमारी life में है उसकी वाइफ इस पर कुछ भी बोलने रहे होती तो फिलिस गुस्ते से जा रहा होता है इसकी वाइफ उसे बोलती है कि मेरे लाइफ में कोई भी नहीं है इसके बाद फिलिस फिर अपने घर आ जाता है घर आने के बाद वो शावर वेकरा लेता है और जब न टौइल देखता है तो अज़ीब सी स्मेल उसमें से आती है उसे लगता है कि हौँ already कोई था जिसने शौर यहा किया है उसके बेड थो देखता है तो उसका बेड थोड़ा सा गिला होता है इसके सिंक में भी उसे किसी ने शेव किया है इसके बाल उसे दिखते है ये घर में जो आवाजे आती है इसे वो चेक करता रहता है जिस रूम में वो काम करता है वहाँ उसे कोई खड़ा है इसे शैड़ो उसे दिखते है यह देखने के बाद वो डर जाता है और कुछ भी आवाज ना करते हुए नीचे आ जाता है यह जाने के बाद वो पुलिस को कॉल कर देता है थोड़ी देर बाद जब पुलिस आती है तो पुरा घर जानती है पुलिस को कोई भी यहां मिला नहीं होता अब पुलिस उसे बुछती है कि exactly तुमने उसे कहा देखा था फिलिस जब फिर से उसके रूम में जाता है जहाँ पर वो काम करता है जहाँ उसने shadow दिखी थी तब उसे पता चलता है कि यह coat था यह coat की shadow glasses सोर पड़ रही थी और उसे लगा था कि हाँ कोई आदमी है फिलिस फिर एक story make-up कर देता है कि उसे table के नीचे एक आदमी दिखा था पुलिस जाने के बाद फिर से फिलिस को आवाज आने लग जाती है अब यह बहुती disturb हो जाता है और यह सहन नहीं कर पा रहा इसके wife को फिर यह call लगाता है इसके wife ने उसे बोला होता है कि इनका divorce हो जुका है फिर वे एक दूसरे के friends हो रहे सकते है इसके wife आकर उससे question पुछती है यह क्यों तुमने मुझे हाँ बोलवाया है यह इसका कुछ भी सुन नहीं रहा होता यह अपने ही thoughts में होता है इसकी wife फिर इसकी cheat जाती है इससे बात नहीं कर रहा तो वो जाने लग जाती है फिलिक्स खड़ा हो जाता है और उससे कहता है कि प्लीज मच जाओ और तब उससे फिर से आवाज आती है अपने हाथ में जो glass होता है वो नीचे वो गिरा देता है फिलिक्स खड़ा है वो नो intimate हो जाते है रात में जो आदमी उसके घर आया था इसके बारे में उसके वाइफ को कहता है इसके वाइफ उससे पुछती है कि वो कैसा देखता था फिलिक्स रोट जाता है और उस आदमी का sketch बनाता है रात में फिलिक्स अपने वाइफ को कहता है कि ये सेंस नहीं है इस बात में कोई कैसे एक ही घर में बिना आवाज करे हुए रह सकता है कभी न कभी तो उन्हें बाहर आना ही पड़ेगा घर का ओनर बाहर जाता है तो इस घर में वो रह सकता है पर अगर घर का ओनर वापस आ जाए तो फिर से हो छुप नहीं सकता एक ना एक दिन वो अपने आपको दिखाई देगा यह somewhat philosophical statement यहाँ दिया जाता है अगर घर में दो लोग है और एक दुसरे के साथ हो खुश नहीं है तो यह जो टेंशन है यह कभी ना कभी बाहर आएगी ही इस टेंशन को आप छुपा नहीं सकते हैं इस सीन रिप्रेजेंट करता है रात में जब फिलिस की वाइफ सोई हुए होती है तो इसने अपनी वाइफ का जो फोटो था यह बेड़ की नीचे ही रखाता यह पेंटिंग वो उठाता है और उपर रख देता है इसके बाद फिलिस सोय हुआ में दिखता है और उसकी वाइफ वहाँ से उठकर चली जाती है जब यह किचन में आती है तब किसी से बात करी हुथी है ये कह रहे हुती है कि इतने टाइम तक हम इसे चुपा कर रखेंगे तुम यहाँ हमेशा के लिए नहीं रह सकते Felix फिर वहाँ आ जाता है उसे बूछता है कि तुम कि से बात कर रहे थी उसके वाइब बोलती है कि मैं किसे से भी बात नहीं कर रही थी फिलिस इस बात को छोड़ने के लिए रेडी नहीं होता वो बहुती चिट गयाता है वो डरा होता है इसे वाज़े से उसके हाथ में नाइफ होती है इसकी वाइफ वो कुछ बोल रही थी ये डिनाइ करती है ये दोनों एक दूसरे के पास होते है और ये फाइट कर रही होते है फिलिस उसके वाइफ का हाथ पकड़ लेता है तो उसे वो दूर फेकने के लिए हाथ इससे करती है तब ही उसके हाथ में एक कट आ जाता है फिलिस के हाथ में जो नाइफ होती है इसे ही कट आया होता है इसकी वाइब जब जा रही हुती है तो फिलिस उसे कहता है कि तुम डरी हो, मुझे मालूम है, तुम मैं भी डरा हुआ ही हूँ, मैं कभी भी तुम्हें हट नहीं कर सकता, फिलिसे तुम्हारे अपने दिमाग में रखो, तुम उसे अब डर रही हो, इसलिए मैं यही रुकू और जरह डर के पास ही वह खाने लग जाता है, अब हम देखते हैं कि नेवर का जो डॉक था, यह वहाँ आ चुका है, फिलिस को आइड़ा आती है, तो उस नेवर के डॉक को लिश लगाता है, उसे वो घर में अगर कोई होगा, तो उसे ढूणने के लिए कहता है, यह डॉक फिर स्टेर से उपर आ जाता है, फिलिक्स भी उसके पीचे पीचे ही आया होता है, तो तब ही उसकी नेवर आ जाती है, नेवर जब देखती है कि फिलिक्स ने उस पर लिश लगाई है, तो यह लिश वो फिलिक्स से ले ले लीती है, इस डॉक की पीचे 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 पुलिस को घर जानना नहीं होता है। पुलिस ओफिसर जब इससे घर जाने की लगेता है। जब पास जाता है तो इससे खुन पड़ा हुआ है यह दिखता है। storage room में कोई चला गया है तो अंदर से वो door open करने कोशिश करता है पर फेले इस पूरे जोर लगा कर इस door को burn कर देता है इसको lock भी कर देता है थोड़े दिन पहले जो आदमी घर में आया था उसका sketch उठाता है घर सब lock करता है और इसके बाद घर के बाहर आ जाता है थोड़े आ इस neighborhood में एक आदमी रहता है इसका sketch है उसका friend इस वर बिलिव नहीं कर रहा होता फिलिप जब सब नीन से उठता है तो इस सब बाते हो सुन लेता है जब इसमें बहुत ज़ादा interested हो जाता है यह बच्चे फिर उस आदमी का इसे पता दे देते है इसके बाद हम देखते है कि इसके neighbor में ही है इसका नाम Claudia होता है Claudia और उसका friend बात कर रहे होते है तब हमें पता चलता है Claudia का husband दो तीन दीन सो गायव है यह बहुत ही परिशान है इसे अभी भी लग रहा था कि इसका husband घर वापस आ चुका होगा यहाँ पर कोई भी नहीं होता Claudia अभी भी paralyzed हुए तो उससे लगता है कि यह paralyzed है इसी वज़े से उसका husband उसे छोड़ कर चला गया है यह यहाँ रोने लग जाती है उसका friend उसे सहारा देता है उसका friend उसे बोलता है कि तुम्हारा husband वापस आ जाएगा वो मेरा भी फ्रेंड था वो ऐसे किसी को भी छोड़ कर नहीं जा सकता फिलिक्स यह चुपा हो होता है बहुत रात हो जाती है तो फिलिक्स यही सोपेवर्स हो जाता है सुबहा Claudia अपने वेल्चे से जब नीचे आती है तो फिलिक्स से देख लेता है वो घर में छुप जाता है उसके घर में कोई मर चुका है यह अब सोर्च कर फिर से अपने घर में नहीं जा इस घर में वो छुपता रहता है, क्लॉडिया जब नीचे जाती है, तो उसके रूम में वो बात वेकर लेता है, क्लॉडिया रात में टीवी देखती है, तो यही टीवी वो देखता है, उसका जो सब रूटिन होता है, उसके साथ करता है, रात में सोने के लिए क्लॉडिया उ जो लिफ्ट होती है उस पर हाथ फिलिस का पड़ जाता है इससे वो नीचे चली जाती है क्लॉडियो को लगता है कि घर में कोई है और वो बहुत ही डर जाती है अपने बेडरूमें आकर अपने फ्रेंड को कॉल कर दीती है फिलिस भी क्लॉडिया के नजरों से छुपकर प्रेडुम नहीं चानते है। क्लॉडिया का फ्रेड उसे कहता है कि क्या तुम्हें लगता है कि मार्टिन वहा होगा। यह कही थी कि वह नहीं हो सकता। पिछले कुछ दिनों से वह अपने बेस्मेंट में रहता है। मुझे ऐसा लगता था कि वहाँ वो कुछ डिक कर रहा था। मेरी ही ग्रेव वो डिक कर रहा था। ऐसा मुझे लगता था। क्लॉडिया को बहुत यह सिली लगता है और उसका फ्रेड और वो इस पर हसने लग जाते हैं। इसके बाद उसका फ्रेंड उसे cheer up करने के लिए कहता है ये कल तुम्हारा birthday है हम तुम्हारे लिए कुछ celebration करते है Claudia का फ्रेंड उसे कहता है कि तुम्हारे birthday के लिए तुम्हें क्या चाहिए Claudia कहती है मुझे इन सबसे दूर जाना है उसका फ्रेंड इसके लिए agree नहीं करता वो कहता है कि अच्छे से restaurant में हम जाएंगे Claudia का फ्रेंड और Claudia इन तोनों में नजदी कि आप पढ़ने लग गई होती है Claudia जब अपने room में आती है तो अपने आपको please करने लग जाती है नेक्स दिन जब आता है तो Claudia को लगता है कि फिर से नीचे कोई है वो जब देखने के लिए जाती है तो उसके फ्रेंड ने उसके लिए surprise party प्लान की होती है उसके सब फ्रेंड वहा होती है Claudia का फ्रेंड जब उपर आता है तो उसे Felix दीख जाता है उसे लगता है कि party में इसे invite किया गया होगा वो फिलिस को डाटता है और खेता है कि मैंने सब लोग को नीचे ही रहने के लिए बोला था तुम यहाँ क्या कर रहे हो फिलिस उसे apologize करता है और नीचे आ जाता है उसे वहाँ Claudia दिखती है तो Claudia से बात करने लग जाता है वो Claudia से कहता है कि मैंने तुमारे लिए कुछ भी gift निलाया है यसा फिर से कभी नहीं होगा वो Claudia से flood करने लग जाता है और कहता है कि हम दोनों एक दूसरे के लिए perfect है हम तुमारे birthday के लिए कही नई country में कही अलग जगा पर जा सकते है Claudia क्राइम से related TV shows देखती है तो यह कहता है कि हम दोनों एक साथ देख सकते है उसे जो books पसनाती है यह भी हो कहता है Claudia उसे पुछती है कि तुम कौन हो उसे बहुत ही अजिब लगता है तब ही Claudia का friend यह आ जाता है यह सबसे कह रहा होता है कि आज बहुत ही देर हो चुकी है सब घर से अब जा रहे होते है यह Felix को भी निकल ने के लिए कहता है Felix प्रिटेंड करता है कि वो वहाँ से चला गया है वो सिप डोर बन करता है और वही चिप जाता है Claudia और उसका friend यह दोनों फिर उपर जाते है Claudia उससे flood कर रहे होती है तो इसके बाद यह दोनों intimate होने वाले होते है Felix घर में walk कर रहा होता है तब ही उससे एक pot नीचे गिर जाता है Claudia और उसका friend अब नीचे आने वाले है तो बहुत ही डर गया होते है जिस spot को उसने तोड़ा होता है उसमें basement की चावी होती है इस चावी से basement को खोल लेता है और अंदर आ जाता है Claudia उसके friend को आवाज आती है कि यह basement में छुप गया है Claudia अपने friend को कह रहे होती कि प्लीज basement में मत जाओ उसका पती हो सकता है यह उसे कहती ही कि कुछ दिनों पहले मेरा पती basement में था तब बाहर से मैंने उसे lock कर दिया था दो-दो घंटे में उसे कुछ खाना पिना चाहिए होता है वरना वो मर सकता है इसके बाद उसकी कभी मुझे आवाज नहीं आई इसका मतलब है Claudia नहीं अपने husband को मार दिया है Claudia के husband की body उसके friend को मिल सकती है इसलिए हो कह रहे होती है यह जो सब है यह perfect है तुम्हें नीजे जाने के कोई भी ज़रुवत नहीं है इसका friend नहीं मानता कहता है कि वह और कोई भी हो सकता है अंदर आने के बाद यहाँ फिलिस उसे मिल जाता है यह दोनों एक दूसरे से fight करने लग जाते है यह दोनों एक दूसरे के बहुत injure कर देते इस basement का जो plan होता है यह फिलिस को यहाँ दिखता है इस basement में एक underground tunnel होता है इस tunnel से वो बाहर निकल जाएगा इसलिए tunnel में खुस रहाता है तभी Claudia का friend एक चाको लेता है और फिलिस को injure कर देता है फिलिक्स और Claudia के friend की जो fight हो रही थी तब जो basement की stairs थी इन दोनों ने इन staircase को खोगला कर दिया था इसके उपर ही Claudia थी यह staircase तूट जाती है और Claudia उसके friend पर ही पड़ जाती है यह दोनों यही मर जाते है फिलिक्स टरनल में होता है तो आगे चलने लग जाता है आगे चलते चलते Claudia का husband उसे मिल जाता है जो आदमी उसके घर पर आया था यह वही उसे दिख जाता है यह वही मर कर बढ़ा हो उता है इसका मतलब है Claudia ने जब दर्वाजा बन किया था तो सचमुच में उसका husband वहा था उसका husband उसे कुछ भी मिला नहीं था इसी वज़े से मर गया था इस आदमी के हाथ में हमें एक हतोड़ी दिखती है मनने से पहले इस basement से निकलने के लिए एक wall को तोड़ रहा था इसको तोड़ नहीं पाया Felix भी अब यहाँ से निकलना जाता है तो इस wall को तोड़ देता है इस wall को जब वो तोड़ता है तो एक अलग से basement में आ जाता है इस basement को वो पहचान लेता है यह Felix के घर का ही basement होता है Felix को उपर से आवाज आ रहे होती है तो उपर वो देखने के ले जाता है इस door के पीछे उसने किसी को गोली से मार कर बन कर दिया था उसने door में एक hole crate किया है Felix जब इस door से देखता है तो अंदर उसकी wife होती है इसके wife को यह उसने shot कर दिया था इसके wife का हाथ उसके stomach पर हमें दिखता है यह pregnant होती है अपने baby से बात कर रही होती है कि अब तुम यहाँ से नहीं निकल पाओगे यही movie end हो जाती है movie के बीच में हमने देखा था कि Phyllis की wife उसके साथ एक रात के लिए रुकी थी तो हो किसे से बात कर रही थी यह उसकी baby से ही बात कर रही थी इसकी baby से कह रही थी कि कभी ना कभी तुमें यहाँ से निकलना ही पड़ेगा तुमारे बारे में हम Phyllis को बताना पड़ेगा Phyllis को लगा था कि किसी stranger से बात कर रही है पर अपने बेबी से बात कर रही थी फिलिस को अपने घर में आवाज आती थी उसे बेस्मेंट से आवाज आई थी तो उसका नेबर ये था नेबर जब मर रहा था तो ये वाल वो तोड रहा था इसी वज़े से उसे इस बेस्मेंट से आवाज आ रही थी वो वैस्मेंट दिखने गया था वर वैस्मेंट का डॉर क्लोज हो गया था इससे वो डिस्टर्ब हो गया था फिलिप्स की वाइफ को उसकी पेंटिंग जाए थी ये पेंटिंग लेने के लिए ही वो रात में आती रहती थी फिलिप्स को लगता था कि कोई घर में है तो उसकी वाइफ वहाँ थी वो उपर जाकर बॉक्सेस में कुछ धूनती रहती थी फिलिप्स ने जब गन चलाए तो उसकी वाइफ वहाँ थी और वहाँ फोटो रून रही थी हमने लास सीन में देखा है कि वहाँ एक फोटो भी पड़ी हुई थी जो नेबर फिलिप्स के घर में कॉल करने के लिए आया था वो तभी वहाँ से चला गया था फिलिप्स को लगा कि वह अभी भी घर में ही है मूवे के एंड में सब जो कैरेक्टरस थे यह सब मर चुके हैं यह बहुत ही मिस्टरियस सस्पेंसफुल मूवी थी पूरी मूवी में आप एक जगा से उट भी नहीं सकते अगर आपको वीडियो अचलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजएगा मैं बहुत सारी मूवी ज़ लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजए और बेल एडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया